दोस्तों फाइनली जुलाई का सिक्योरिटी पैच के साथ Realme 12 Pro device के लिए एक नया software update roll out start हो चुका है। दोस्तों इस अपडेट के साथ आपको क्या कुछ न्यू फीचर्स देखने को मिलेगा, कौन सा कौन सा बग फिक्स किया जा रहा है, सब कुछ आपको इस वीडियो में डिटेल्स रिव्यू देने वाला हूँ। तो गाइस अगर आपके पास Realme 12 Pro device है तो आप वीडियो को एंड तक जरूर देखते रहिए। तो यार चलते हैं आज के इंटरेस्टिंग वीडियो के तरफ। दोस्तों सबसे पहले अपडेट का वर्जन देख लीजिए, Realme UI 5.0 Android 14, RMX number देख लीजिए RMX 3842, ए Realme 12 Pro device का RMX number है। अपडेट के साथ जो वर्जन रोल आउट किया जा रहा है वो है 14.0.0.1302 EX01। दोस्तों ये जो अपडेट है जुलाई मंथ का लेटेस्ट सिक्योरिटी पैच के साथ ये अपडेट रोल आउट किया जा रहा है। आप इसका अपडेट का साइज देख सकते हो 116.05 MB का, तो 116 MB का अपडेट का साइज है। अपडेट के साथ जो चेंज लॉग है आप यहाँ पे देख सकते हो, जुलाई 2024 Android security patch, Realme 12 Pro और Realme 12 Pro Plus, इन दोनों डिवाइस में बहुत ज्यादा पुराना सिक्योरिटी पैच के साथ अपडेट आया था, नेक्स्ट अपडेट। लेकिन इस लेटेस्ट जुलाई का सिक्योरिटी पैच दिया है Realme ने, लेकिन जुलाई भी एंड होने वाला है। दोस्तों उसके साथ साथ देख लीजिए सिस्टम में optimise system stability, fix some known issue and improve system performance. तो आपको इतना ही देखने को मिलेगा चेंज लॉग में, लेकिन इसके साथ आपको कुछ बग को भी फिक्स किया जा रहा है जो आपको आगे इस वीडियो में आपको बताऊंगा। आप वीडियो को एंड तक जरूर देखते रहिए। दोस्तों नेक्स्ट अपडेट के साथ एक बहुत ही ज्यादा मेजर प्रॉब्लम आ रहा था रैम मैनेजमेंट में। रैम मैनेजमेंट बहुत ही ज्यादा घटिया हो गया था, लेकिन दोस्तों इस अपडेट के बाद आप यहाँ पे देख सकते हो मेरे पास एट जीबी वाला वेरिएंट है। यहाँ पे देख लीजिए इतना ज्यादा ऐप यहाँ पे ओपन नहीं है। वहाँ पे नीचे में आप देख सकते हो टू पॉइंट एट जीबी यहाँ पे अवेलेबल है। तो रैम मैनेजमेंट थोड़ा सा आपको इंप्रूवमेंट देखने को मिलेगा, उतना तो ज्यादा तो मैं नहीं कहूंगा जो हंड्रेड परसेंट इंप्रूव हो चुका है, लेकिन थोड़ा सा आपको इंप्रूवमेंट रैम मैनेजमेंट में देखने को जरूर मिल जाएगा इस अपडेट के बाद। दोस्तों नेक्स्ट जो प्रॉब्लम आ रहा था वो था जिटरनेस। ऐप ओपनिंग और क्लोजिंग में आपको छोटा छोटा जिटरनेस देखने को मिल रहा था। देखिए दोस्तों मैं यहाँ पे सेटिंग एप्लीकेशन को ओपन किया, देख लीजिए स्मूथली यहाँ पे ओपन हो रहा है, आप यहाँ पे देख सकते हो। उसके साथ साथ दोस्तों और भी जितने सारे एप्लीकेशन है सबको मैं एक एक करके ओपन करने वाला हूँ। देख लीजिए यहाँ पे स्मूथली यहाँ पे ऐप ओपन हो रहा है, आपको कुछ भी इशू देखने को अभी नहीं मिलेगा। कैमरा अभी मैं ओपन करके देख लेता हूँ, देख लीजिए कैमरा में भी आपको जिटरनेस देखने को नहीं मिल रहा है। लेकिन दोस्तों मैं अभी अभी अपडेट किया इसलिए शायद प्रॉब्लम नहीं है। आप जैसे जैसे अपडेट को यूज करते जाते हो ना तब गाइस धीरे धीरे प्रॉब्लम देखने को मिलता है, लेकिन मैंने इसको अभी अपडेट किया इसलिए मुझे अभी तक कुछ भी प्रॉब्लम नहीं आया है। बहुत ही स्मूथली देख लीजिए यहाँ पे ऐप ओपन हो रहा है, रन हो रहा है, ऐप ड्रॉयर ओपन हो रहा है, अभी तो कुछ भी प्रॉब्लम मुझे देखने को नहीं मिला है। बहुत ही स्मूथली यहाँ पे डिवाइस रन हो रहा है। दोस्तों Realme 12 Pro out of the box YouTube में HDR के साथ आया था, लेकिन अपडेट के साथ वो फीचर्स को रिमूव किया गया था।
कुछ भी इशू अभी नहीं।
लेकिन ये जो अपडेट आया है ना लेटेस्ट वाला, इसके साथ क्या HDR का ऑप्शन आया है यूट्यूब में या फिर नहीं, वो भी फिलहाल चेकआउट करके देख लेते हैं। दोस्तों ये जो वीडियो है आप यहाँ पे देख सकते हो HDR 4K 60 FPS का वीडियो है।
तो फिलहाल मैं इसको प्ले कर लेता हूँ। आप यहाँ पे देख सकते हो वीडियो यहाँ पे प्ले हो चुका है। अभी चलते हैं दोस्तों सेटिंग पे, फेयर क्वालिटी आप यहाँ पे देख सकते हो। अभी भी आपको यूट्यूब में एचडीआर का ऑप्शन देखने को नहीं मिल रहा है दोस्तों। शायद एचडीआर का ऑप्शन Realme UI 5.0 में आपको कभी भी देखने को नहीं मिलेगा। जो realmeui 6.0 android 15 के साथ आने वाला है ना, शायद उसमें एचडीआर का ऑप्शन आ सकता है। 100% श्योर तो नहीं है, मिल सकता है शायद, लेकिन अभी फिलहाल इस अपडेट के बाद भी आपको एचडीआर का ऑप्शन देखने को नहीं मिला है दोस्तों। यहाँ पे नेक्स्ट चलते हैं कैमरा की तरफ। बहुत सारे यूजर मुझे कॉमेंट किया था नेक्स्ट अपडेट के बाद कैमरा में अलग अलग मोड में स्विच करने के बाद थोड़ा सा जिटरनेस देखने को मिल रहा था, तो इस अपडेट के बाद वो प्रॉब्लम फिक्स हुआ या फिर नहीं, वो भी चेकआउट करके देख लेते हैं। फिलहाल यहाँ पे देख लीजिए मैं कैमरा एप्लीकेशन को ओपन किया तो देखिए मैं यहाँ पे वीडियो और फोटोज मोड में धीरे धीरे स्विच कर रहा हूँ। देख लीजिए यहाँ पे जिटरनेस आपको बिल्कुल ही देखने को नहीं मिलेगा, बहुत ही स्मूथली यहाँ पे दोनों मोड में स्विच हो रहा है। उसके साथ साथ दोस्तों इसका जो शटर स्पीड वो भी चेकआउट करके देख लेते हैं। देखिए शटर स्पीड में आपको थोड़ा सा प्रॉब्लम देख, देखने को मिलेगा। देखिए मैं यहाँ पे नॉन स्टॉप यहाँ पे शटर को प्रेस कर रहा हूँ, आप यहाँ पे देख सकते हो थोड़ा थोड़ा आपको जिटरनेस इधर देखने को मिलेगा, फ्रेम लैगिंग इशू आपको थोड़ा सा इधर देखने को मिलेगा। तो शटर स्पीड उतना तो ज़्यादा फास्ट नहीं है इस अपडेट के साथ। और कैमरा परफॉर्मेंस की अगर बात किया जाए तो दोस्तों देखिए मैंने अपडेट करने के बाद डिवाइस को तो उतना ज़्यादा टेस्ट नहीं किया है, अलग वीडियो एक आएगा, आप चैनल को सब्सक्राइब करके रखो। दोस्तों Realme 12 Pro डिवाइस में नेक्स्ट अपडेट के साथ और एक प्रॉब्लम देखने को मिल रहा था, चार्जिंग के टाइम डिवाइस बहुत ज़्यादा हीट हो रहा था। दोस्तों ये जो प्रॉब्लम है इस अपडेट के बाद फिक्स हो चुका है। चार्जिंग स्पीड आपको अभी थोड़ा सा फास्ट देखने को मिल जाएगा। आ, देख लीजिए 98 90% थोड़ा सा फास्ट हुआ है, तो चार्जिंग स्पीड फास्ट हुआ है, इसका मतलब हीटिंग इशू भी आपको थोड़ा सा कम देखने को मिलेगा। लेकिन दोस्तों बैटरी बैकअप में आपको कुछ भी चेंज नहीं हुआ है। पहले जो बैटरी बैकअप देखने को मिल रहा था इस अपडेट के बाद भी बैटरी बैकअप आपको सेम टू सेम देखने को मिलेगा। बैटरी बैकअप में कुछ भी चेंज नहीं हुआ है, लेकिन चार्जिंग स्पीड थोड़ा सा फास्ट जरूर हुआ है। दोस्तों अपडेट के बाद मैंने इसका अंतुतु बेंचमार्क स्कोर भी टेस्ट किया, मैंने स्क्रीनशॉट ले लिया था। आप यहाँ पे देख सकते हो इसका अंतुतु बेंचमार्क स्कोर 5,74,000 के आसपास जाता है। आप जरूर नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना आपका डिवाइस में इसका अंतुतु बेंचमार्क स्कोर क्या है। अगर आपको अपडेट रिसीव हो गया है, अगर आपने टेस्ट किया तो आप जरूर नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना। दोस्तों नेक्स्ट कुछ सिस्टम एप्लीकेशन का वर्जन भी चेकआउट करके देख लेते हैं। सबसे पहले यहाँ पे चलते हैं फोटोज एप्लीकेशन के वर्जन की तरफ। वर्जन देख लीजिए 14.41.9.79, ये लेटेस्ट वर्जन देखने को मिल जाएगा। उसके साथ साथ जो गेम्स एप्लीकेशन है इसका वर्जन भी चेकआउट करके देख लेते हैं। दोस्तों इसका वर्जन देख लीजिए 5.10.1, ये लेटेस्ट वर्जन में अपडेट हो चुका है। लेकिन दोस्तों ये जो वर्जन है मैंने खुद इसको अपडेट किया लेटेस्ट वर्जन में। अगर आप इसी वर्जन में आपका गेम्स एप्लीकेशन को अपडेट करना चाहते हो तो आप मेरा ऑफिशियली Telegram Channel को ज्वाइन हो जाओ, लिंक आपको वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। Realme Oppo system application update है, वहाँ पे आपको इसका लेटेस्ट वर्जन का गेम्स एप्लीकेशन मिल जाएगा। उसके साथ साथ दोस्तों जो माई फाइल एप्लीकेशन है इसका वर्जन देख लीजिए 14.9.4 है, आपको लेटेस्ट वर्जन देखने को मिल जाएगा। उसके साथ साथ जो फोन मैनेजर है इसका वर्जन भी देख लीजिए, इसका वर्जन है ये भी आपको लेटेस्ट वर्जन देखने को मिल जाएगा। तो देखिए दोस्तों, अपडेट के साथ आपको प्रॉब्लम तो अभी तक कुछ भी मुझे नहीं मिला है, लेकिन बहुत सारे प्रॉब्लम को फिक्स किया जा रहा है जो नेक्स्ट अपडेट के साथ आया है। अभी क्वेश्चन आ रहा है ये अपडेट आपको करना चाहिए या फिर नहीं। देखिए दोस्तों, अगर आपका डिवाइस में जो प्रॉब्लम मैंने आपको बोला वो अगर नहीं था तो आप अपडेट मत करना। अगर कैमरा भी सही चल रहा है, कैमरा में कुछ भी इशू नहीं है तो अपडेट आप मत करना। अगर आपका डिवाइस में मैंने जो भी प्रॉब्लम आपके साथ डिस्कस किया वो अगर हो रहा है तो अपडेट आप कर सकते हो। वो सभी प्रॉब्लम इस अपडेट के साथ फिक्स होने वाला है। आपको लेटेस्ट जुलाई का सिक्योरिटी पैच भी मिल जाएगा। तो आपका ऊपर मैं छोड़ रहा हूँ, आपको अपडेट करना है या फिर नहीं करना है आप खुद देख सकते हो। तो यार आज का वीडियो इतना ही था, शायद आपको वीडियो पसंद है और आप नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना आपका डिवाइस में अपडेट आया या फिर नहीं। तो यार मिलते हैं अपना इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ, तब तक टाटा गुड बाय, जय हिंद।